इस अईतिहासिक स्वतमत्रता दीवस की पूर जोस तैयारी भी कर रहे हैं। हिंदुस्तान के हर कौने में तिरंगा ही तिरंगा चाया हुआ है। गुजरात का भी कोई कौना ऐसा नहीं है जो उमंग से भरा हुआ ना हो। और सूरत ने तो इसमें चार चान लगा दिये है। आज पूरे देश का ध्यान सूरत पर है। सूरत की तिरंगा यात्रा एक तरह से लगु भारत के दर्शन हो रहे हैं। है साइद हिंदुस्तान का कोई कौना ऐसा नहीं होगा जिसके लोग सूरत में नबस्ते हो। और आज एक पकार से पूरा हिंदुस्तान सूरत की धर्ति पर तिरंगा यात्रा के अंदर शामिल हुआ है। और ये भी खुशी की बात है समाज का हर वर्ग शामिल है। तिरंगे में जोडने की कितनी तांकत है ये आज सूरत में हम देख रहे हैं। सूरत ने अपने व्यापार, कारोबार, अपने उद्योगों के कारण दुनिया में अपने एक अलग पहचान बनाई है। आज सूरत में हो रही तिरंगा यात्रा दुनिया भर में भी आकरशन का केंदर बनेगी। साथियों, आपने तिरंगा यात्रा में भारत माता की जाकी के साथ साथ देश की संस्कृती और पहचान से जुरी जाकिया को भी शामिल किया है। विशेश्रुप से बेटियों द्वारा, शावर्य प्रदर्शन और युवाओं की जो भागिदारी है, वो वाकई अधूत है। सूरत के लोगों ने हमारे स्वतंत्रता संग्राम की भावना को तिरंगा यात्रा में जीवन्त कर दिया है। कोई वस्त्र विक्रेता है, कोई दुकामदार है, कोई लूम्स का कारिगर है, कोई सिलाई या एमरोडरी का कारिगर है, कोई ट्रांस्पर्टेशन से जुड़ा है, कोई हीरे जवारात से जुड़ा हुआ है, सूरत के पूरी टेक्ट्राइल इंडस्री, सूरत के लोगों न इस आयोजन को बहुत भव्य बना दिया है। हर गर तिरंगा भ्यान की इस जन भागिदारी के लिए और इस विशेश तिरंगा यात्रा के लिए मैं आप सब को बहुत बहुत बधाई देता हूं। मैं विशेश रुप से सावर प्रसाद बुधिया जी और साकेत सेवा ही लक्ष गुरुप से जुड़े सभी वोलेंटियर्स की सराहना करता हूं जिन्होंने ये पहल शुरू की। समसद में मेरे साथी सियार पाटिल जी का सहयोग इस पहल को और सजक बना रहा है। साथियों हमारा राष्ट्रिय धवज अपने आप में देश के वस्त्र उद्योग, देश की खादी और हमारी आत्मन निर्भरता का एक प्रतीक रहा है। इस ख्षेत्र में सूरत ने हमेशा से आत्मन निर्भर भारत के लिए आधार तयार किया है।